नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel A K diaries पर। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Police recruitment को लेके, जो ऑफिशियल notification HP गवर्नमेंट की तरफ से आई है। Police recruitment कब होगी, कैसे होगी, क्या-क्या नए पैरामीटर्स रहेंगे, सब कुछ हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। जैसा कि आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा, एचपी गवर्नमेंट का यह ऑफिशियल notification है। इसमें जो है सारी चीज़ें लिस्टेड हैं, क्या-क्या इस बार चेंज हुए हैं, कैसे कैसे recruitment होगी। तो आप जो है वीडियो के साथ एंड तक बने रहें। क्या-क्या नए चेंजेस हैं, क्या-क्या नई चीज़ें इस बार इन्होंने मांगी हैं, क्या-क्या नई चीज़ें होंगी, वो सारी की सारी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो मेरे साथी जो इस चैनल पे नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबाएँ, जिससे कि आपको हर वीडियो की notification जो है वो टाइमली मिलती रहे। तो आइए चलते हैं इस वीडियो की तरफ। यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स दे रखी हैं, जो डिस्कस करना उतना ज़रूरी नहीं है। इसमें सिर्फ एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि इस बार की recruitment जो है वो टोटली डिस्ट्रिक्ट वाइज होगी और डिस्ट्रिक्ट में होगी, और जो recruitment ऑफिसर है वो कंसर्न डिस्ट्रिक्ट के एसपी रहेंगे, और जो आपका टेस्ट है वो सारे डिस्ट्रिक्ट्स में, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स में होगा और एक ही टाइम पे होगा। जैसा कि आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा कि आपकी जो है अलग-अलग कैटेगरीज़ के लिए अलग-अलग जो है आपकी एज लिमिट या आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो क्या-क्या रहेंगी। पहले इनकी एज जो ये कंसीडर करते थे वो जनरल के लिए मैक्सिमम एज जो है वो 23 इयर्स और रिजर्व्ड कैटेगरीज के लिए 25 इयर्स कंसीडर करते थे। लेकिन इस बार इसको सबसे बड़ी खुशखबरी कह लीजिए या आपका लक कह लीजिए कि गवर्नमेंट ने जो है वो age relaxation up to 2 years कर दी है। मतलब जो जनरल कैटेगरी के जितने कैंडिडेट्स रहेंगे वो 18 साल से लेकर 25 ईयर्स के जितने कैंडिडेट हैं वो सारे अप्लाई कर सकते हैं, जबकि रिजर्व्ड कैटेगरीज के जितने कैंडिडेट रहेंगे वो 18 ईयर्स से लेके 27 ईयर्स तक के सारे के सारे जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। और जो आपका, आपके होम गार्ड्स जो हैं वो 20 ईयर्स से लेकर 28 ईयर्स तक जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए आपका जो है, और अलग से जो आपके स्पोर्ट्समैन वगैरह हैं उनके लिए मैक्सिमम एज लिमिट जो है वो 27 ईयर्स रखी गई है। मतलब जो आप, आपके अभी ऑफिशियली notification रिलीज़ नहीं हुई है, तो जिस दिन ऑफिशियल notification आएगी, मतलब जिस दिन से आपकी recruitment शुरू होगी, उस पर्टिकुलर डेट तक आपकी एज जो है वो 25 ईयर्स होनी चाहिए। जैसे मान लीजिए आपकी ये notification जो है, ये फॉर्म जो फिल होते हैं वो शुरू होते हैं आपके 20 जुलाई को। तो जो 20 जुलाई तक जितने कैंडिडेट्स होंगे जिनकी एज 25 ईयर्स तक कंप्लीट होगी जनरल कैटेगरी के लिए, जो 25 ईयर्स तक के होंगे 20 जुलाई तक, वो सारे के सारे इसके लिए एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं। जो आपकी जनरल कैटेगरी के जितने कैंडिडेट्स हैं 18 से 25 साल तक उनकी एज होनी चाहिए। 10+2 सभी के लिए बेसिक एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखी गई है। मेल्स की हाइट जो है 5 फीट 6 इंचज़ होनी चाहिए, फीमेल्स के लिए 5'2 इंचज़ होनी चाहिए। चेस्ट एक्सपेंशन जो है वो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ मेल्स के लिए की जाती है, वो आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है। एससी कैटेगरी के लिए जो है आपकी एज 18 टू 27 ईयर्स होनी चाहिए। जो आपकी हाइट है मेल्स के लिए फाइव फोर और फीमेल्स के लिए फाइव। ओबीसी के लिए आपकी हाइट जो है मेल्स के लिए फाइव सिक्स और जो फीमेल्स हैं फाइव टू होनी चाहिए। और जो आपके गोरखाज हैं उनके लिए हाइट फाइव फोर एंड फाइव। जो आपके होम गार्ड्स हैं ओबीसी के लिए या जनरल के लिए उनकी आपकी हाइट जो है फाइव सिक्स और फाइव टू, और जो होम गार्ड्स हैं आपके एससी कैटेगरी के उनके लिए हाइट जो है फाइव फोर और फाइव इंचेस जो है इन्होंने यहाँ पे रखी हुई है। नेक्स्ट हम चलते हैं आपके आगे। यहाँ पे जो है इस बार इन्होंने फाइव मार्क्स जो हैं वो आपके जो हैं हाइट के लिए डिसाइड किए हैं कि हाइट के आपको फाइव मार्क्स मिलेंगे। तो इसका क्राइटेरिया आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा। जिन कैंडिडेट्स की मेल्स की जो है हाइट फाइव फीट सेवन इंचेस से कम होगी उनको ज़ीरो मार्क्स मिलेगा हाइट का, और फीमेल्स की जिनकी हाइट जो है फाइव टू से कम होगी, फाइव सेवन और फाइव एट के बीच में जिनकी हाइट होगी मेल्स की उनको एक मार्क जो है हाइट का मिलेगा। Five eight to five nine two marks मिलेंगे, five nine to five ten जो है थ्री मार्क्स मिलेंगे, फाइव टेन टू फाइव इलेवन जो है फोर मार्क्स मिलेंगे, और फाइव इलेवन या इससे अधिक अगर आपकी हाइट है तो आपको फाइव मार्क्स मिलेंगे। सेम फीमेल्स के लिए जो है फाइव टू से फाइव थ्री तक one mark, five three to five four जो है two marks, five four to five five three marks, five five to five six जो है फोर मार्क्स, और किसी फीमेल की हाइट अगर फाइव सिक्स से इससे अबव है तो आपको पूरे के पूरे जो है फाइव मार्क्स इसके लिए दिए जाएंगे। नेक्स्ट हम चलते हैं, आपका ग्राउंड जो है क्या रहेगा, ग्राउंड की क्वालिफिकेशन जो है वो क्या रहेंगी। तो मेल्स के लिए जो है वो आपको फिफ्टीन हंड्रेड मीटर का जो रन है वो कंपलसरी है। इसके लिए आपको सिक्स मिनट और थर्टी सेकेंड्स मिलेंगे। इसके लिए आपको कोई भी एक्स्ट्रा चांस जो है वो नहीं दिया जाता है। ग्राउंड के लिए, रनिंग के लिए जो आपको कोई भी चांस नहीं दिया जाता है। लॉन्ग जंप और हाई जंप के लिए जो है आपको थ्री थ्री चांसेस रहते हैं। तो जो फिफ्टीन हंड्रेड मीटर है मेल्स के लिए सिक्स मिनट थर्टी सेकेंड में आपको पूरी करनी है, और फीमेल्स के लिए एट हंड्रेड मीटर की जितनी रनिंग है वो आपको फोर मिनट और फिफ्टीन सेकेंड में जो है वो कंप्लीट करनी है। जो आपका लॉन्ग जंप है one point two five metre males के लिए है, इसमें आपको मैक्सिमम थ्री अटेम्प्ट्स दिए जाएंगे। वन पॉइंट टू फाइव मीटर ये अप्रॉक्सीमेटली जो है फोर पॉइंट वन ज़ीरो फीट्स जो है, इसमें अगर फीट्स में हम कन्वर्ट करें तो फोर पॉइंट वन ज़ीरो फीट के तकरीबन बनता है। फीमेल्स के लिए मिनिमम जो है वन मीटर जो है आपका हाई जंप रखा गया है, तो ये जो है आपका थ्री पॉइंट थ्री ज़ीरो के अप्रॉक्सीमेट जो है वो बनता है। अब आप लॉन्ग जंप की तरफ आते हैं तो फोर मीटर जो है वो मेल्स के लिए रखा गया है, अप्रॉक्सीमेटली थर्टीन पॉइंट वन ज़ीरो फीट्स में बनता है, और फीमेल्स के लिए तीन मीटर रखा गया है तो नाइन पॉइंट सेवन और एट ज़ीरो के समथिंग जो है वो बनता है। आप अप्रॉक्सीमेटली जो है टेन फीट मान के चलिए। नेक्स्ट आता है आपका रिटन एग्जामिनेशन। रिटन एग्जामिनेशन में इन्होंने 80 मार्क्स की एग्जामिनेशन रखी है, जिसमें क्लियरली मेंशन किया गया है कि इंग्लिश के आपको 16 क्वेश्चंस रहेंगे, हिंदी के 16 रहेंगे, जीके के 16 रहेंगे, मैथ और साइंस के 16 रहेंगे, और रीजनिंग के आपको अलग से 16 जो मार्क्स हैं वो रहेंगे सिक्सटीन क्वेश्चन रहेंगे। तो टोटल आपके सिक्सटीन इंटू फाइव करें तो एटी मार्क्स प्लस फाइव हाइट के एटी फाइव हो गया। टोटल recruitment आपकी जो है वो आपकी हंड्रेड मार्क्स की होगी। अब बचे गए फिफ्टीन मार्क्स, जो आपके फिफ्टीन मार्क्स बचते हैं वो कैसे रहेंगे? सबसे सबके मन में ये क्वेश्चन है कि फिफ्टीन मार्क्स जो है उनको कैसे एडजस्ट किया जाएगा। तो इस बार जो है इन्होंने इंटरव्यू टोटली ख़त्म कर दिया है। ये सबसे बड़ी न्यूज़ है गाइस कि इंटरव्यू जो है वो टोटली ख़त्म हो गया है और जो फिफ्टीन मार्क्स हैं वो आपके डॉक्यूमेंटेशन के बेस पे रहेंगे। जैसे आपके सबॉर्डिनेट बोर्ड की डॉक्यूमेंटेशन होती है, जो जो आपके पास डॉक्यूमेंट्स रहेंगे उसके अकॉर्डिंग जो है वो आपको मार्क्स मिलेंगे। तो डॉक्यूमेंट्स में इन्होंने क्या मांगा है, जैसे कि आपके नॉर्मली जो आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होती हैं उसके 2.5 मार्क्स, जैसे आपका बैकवर्ड पंचायत है उसका मार्क, जो आपकी लैंडलेस है उसका एक mark, N C C, N S S etcetera etcetera जो आपके रहते हैं वो फोर मार्क्स होते हैं आपके। एक और इन्होंने 1.5 मार्क्स, डेढ़ नंबर जिसको हम बोल सकते हैं, वो इन्होंने दिया है। अगर आपके पास डीएल है, ड्राइविंग लाइसेंस है अगर आपके पास, अगर आप व्हीकल चलाना जानते हैं तो आपको जो है डेढ़ नंबर फ्री का है। तो मेरी सभी से रिक्वेस्ट है, जिनको ड्राइविंग आती है, जिनका अभी तक डीएल नहीं बना है, फटाफट वो अपना डीएल बनवा लें, क्योंकि आपको जो है डेढ़ नंबर फ्री का यहाँ पर दिया जा रहा है। डेढ़ नंबर बहुत होता है मेरिट बनाने के लिए। तो जिनका ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है वो और ड्राइविंग अच्छे से जानते हैं, चाहे बाइक कार किसी की भी ड्राइविंग जानते हैं, वो काइंडली अपना लाइसेंस जो है वो बनवा लें। बाकी आपके स्पोर्ट्स के चार नंबर हैं और अलग-अलग टोटल मिला के जो है आपकी सौ नंबर की इसकी recruitment रहेगी। और लास्ट का जो है वो आपकी, आपको पता है कि कट ऑफ जो है वो आपकी डिस्प्ले होती है एसपी ऑफिस में, और मेडिकल एग्जामिनेशन जो है वो आपका टोटली जो डॉक्टर है गवर्नमेंट की तरफ से आपको जो है जैसे पैरामीटर्स रहते हैं उसके ऊपर जो है वैसे आपकी मेडिकल एग्जामिनेशन जो है वैसे रहती है, और आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है वो ऐसे बनता है। और सबसे बड़ी चीज़, जिन आ, आ, मेरे साथियों ने अभी तक अपने कोई फॉर्म बनवाने हैं, किसी को ओबीसी का बनवाना है, एससी का बनवाना है, या आपको लैंडलेस वगैरह बनवाना है, तो टाइमली अपने फॉर्म्स जो हैं वो बनवा लें। इसके लिए इसके साथ साथ जो है पुलिस डिपार्टमेंट और गवर्नमेंट की तरफ से एक और notification आई है कि इस बार जो है वो आपका डोप टेस्ट भी किया जाएगा कि कोई जो है नशा करके जो रनिंग नहीं कर रहा है या ग्राउंड टेस्ट तो नहीं दे रहा है। इसके अलावा आपसे जो है इस बार एक्स्ट्रा फीस ली जा सकती है, अप टू हंड्रेड रुपीज़ पर कैंडिडेट जो है एक्स्ट्रा फीस ली जाएगी, क्योंकि कोविड प्रोटोकॉल के लिए या कोविड के जो डिस्टेंसिंग है उसको मेंटेन करने के लिए जितना वहाँ पे खर्चा होगा, सोशल डिस्टेंसिंग, आपके सैनिटाइज़र या अलग-अलग चीज़ों पे जो खर्चा होगा वो टोटली जो है इस बार कैंडिडेट से लेने का इन्होंने फैसला किया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अपने सारे दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा और, और भी अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें। बाकी अगर आप चाहते हैं कि हम पुलिस के ऊपर एक सीरीज़ जो है वो चलाएं, जैसे आपके जितने क्वेश्चन हैं, जितने सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है, अगर हम टेस्ट सीरीज़ चलाएं और सिलेबस को मैं आपको कवर करवाऊं पूरे के, तो आप जो है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। फिर हम फ्री ऑफ कॉस्ट जो है इस चैनल के ऊपर जो है एक सीरीज़ चलाएँगे जिसमें आपके सारे टॉपिक्स कवर होंगे और रिटन टेस्ट की तैयारी जो है वो बहुत अच्छे से होगी। इतना मैं आपको अश्योर करता हूँ कि अगर आप लोग साथ देंगे और सही से कमेंट आएंगे और सही से अगर हम एक बार सीरीज़ चलाएंगे तो मैक्सिमम कैंडिडेट जो हैं, जिस जो मैं तरीका बताऊंगा उस तरीके से अगर पढ़ेंगे तो डेफिनेटली जो है वो क्वालिफाई करेंगे। तो लास्ट में मैं आपको यही कहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। Thank you, have a nice time.